अब देखो भाई, वीडियो के ऊपर क्लिक कर ही दिए हो तो कोटक महिंद्रा बैंक की लीज platinum credit card without income proof finally आज मुझे रिसीव हो चुका है। इस credit card के साथ सबसे बड़ी मजे की बात यह है कि ये credit card आपको जिंदगी भर के लिए बिल्कुल फ्री मिलता है। तो गाइस आज की इस वीडियो में इस credit card की कंप्लीट एक्सपीरियंस हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, यानी कि गाइस कोटक महिंद्रा बैंक की credit card को live F T by F T apply से लेकर के वीडियो केवाईसी तक की प्रोसेस और वीडियो केवाईसी से लेकर के कार्ड अप्रूवल तक की प्रोसेस में आपके साथ एफ टी बाई एफ करके दिखाने वाले हैं। तो फाइनली गाइस आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। अब देखो भाई, कोटक महिंद्रा बैंक तो छत्तीस टाइप का credit card प्रोवाइड करता है, लेकिन इन सारे credit card में से मुझे एक credit card बेस्ट लगा, जो कि गाइस कोटक महिंद्रा बैंक की लीज प्लेटिनम Credit Card है। इस credit card के साथ सबसे बड़ी मजे की बात यह है कि न आपको एक पैसा इनकी ज्वाइनिंग फी देनी है, न आपको एक पैसा इनकी एनुअल फी देनी है, और गाइस आप जो है मिनिमम 18 की एज में भी इस कार्ड को कंप्लीट अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आपका बार बार कोटक के अंदर credit card डिक्लाइन हो रहा होगा तो अभी इस मौसम के अंदर ये वाला कार्ड इतनी तगड़ी मात्रा में अप्रूव हो रहा है कि इतना ज्यादा अप्रूवल पिछले दो तीन सालों में नहीं देखा था। तो फाइनली गाइस मैं जैसे जैसे यहाँ पे प्रोसेस करके आपको बता रहा हूँ, सेम आपको वैसे ही प्रोसेस करके इस कार्ड के लिए कंप्लीट अप्लाई करना है। 99% चांस है कि आपको ये वाला कार्ड मिल जाएगा। तो फाइनली गाइस सबसे पहले हम इस कार्ड को फ्यू मिनट्स के अंदर अप्लाई करके दिखाते हैं कि आपको ये कार्ड कैसे मिलेगा। उसके बाद इस कार्ड की कंप्लीट अनपैकिंग करके आपको दिखाएंगे कि इस कार्ड की लिमिट क्या है, इस कार्ड की लुक क्या है, इस कार्ड की पिन कैसे एक्टिवेट करेंगे, ये सारी चीजें आज की इस वीडियो में हम आपको बता देंगे। तो फाइनली चलो फिर कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों कार्ड अप्लाई लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे डायरेक्टली आप जो है कोटक महिंद्रा बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पे चलेंगे। यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हैं साफ शब्दों में मेंशन किया गया है कि जीरो रुपया ज्वाइनिंग फी, जीरो रुपया एनुअल फी, यानी कि आपको इस कार्ड की किसी भी प्रकार की चार्जेस नहीं देना है। इसके बाद गाइस इस कार्ड की कुछ बेनिफिट के बारे में बताया गया है, जिसे सबसे पहले आपको बताया गया है कि ये कार्ड रुपये वेरिएंट और वीजा वेरिएंट दोनों में इशू किया जाता है। अगर मान के चलिए कि आपको रुपये वेरिएंट में ये कार्ड मिल जाता है तब तो और बल्ले बल्ले, क्योंकि गई आप जो है अपनी credit card को यूपीआई से लिंक करके आप जो है किसी भी मर्चेंट के ऊपर पेमेंट कर सकते हैं डायरेक्टली आप अपनी credit card के माध्यम से। इसके अलावा और भी इनकी बेनिफिट बताया गया है, जैसे आप जो है इस कार्ड के माध्यम से छह महीने के अंदर अगर एक लाख पच्चीस हजार रुपया स्पेंड कर देते हैं तो यहाँ पे आपको दस हजार रिवार्ड पॉइंट्स मिल जाएंगे या फिर गई चार पीवीआर मूवी टिकट आपको बिल्कुल फ्री मिल जाएंगे। इसके अलावा बताया गया है कि आप इस कार्ड से एट एक्स रिवार्ड पॉइंट्स यहाँ पे अर्न कर सकते हो प्रत्येक डेढ़ सौ रुपया स्पेंड करने पे। तो फाइनली इनकी और भी बहुत सारी बेनिफिट है। यहाँ पे आप इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए गेट योर कार्ड वाले ऑप्शन पे कंप्लीट क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपसे आपकी मोबाइल नंबर मांगी जा रही है, यहाँ पे आप अपनी कंप्लीट मोबाइल नंबर फिल करेंगे। इसके नीचे दो छोटी छोटी टर्म एंड कंडीशन की बॉक्स मिलेगी, आप इसके ऊपर कंप्लीट क्लिक करेंगे।
इसके बाद गेट ओटीपी वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी पिन सेंड की जाती है। उस ओटीपी को आप इस बॉक्स में कंप्लीट फिल करेंगे और ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे आप वेरीफाई वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको दो इंटरफेस देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पे अगर आपकी अकाउंट कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर है तो देखो भाई, यहाँ पे बेनिफिट ये है कि यहाँ पे आपसे ज्यादा बेसिक डिटेल्स नहीं पूछा जाएगा। यहाँ पे ना आपकी वीडियो केवाईसी किया जाएगा, यहाँ पे डायरेक्टली आपकी सेविंग अकाउंट से आपकी डिटेल्स को उठा करके आपको credit card कंप्लीट प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर आपकी कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर कोई रिलेशन नहीं है, यानी कोटक महिंद्रा बैंक के साथ आपकी कोई अकाउंट जुड़े नहीं है, तो उस कंडीशन में यहाँ पे आप अपनी मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी और कहीं नीचे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करके यहाँ पे जैसे ही नेक्स्ट करेंगे, अगले पेज में यहाँ पे आपसे आपकी पैन कार्ड की नंबर मांगा जा रहा है। यहाँ पे आप अपनी पैन कार्ड की नंबर फिल करेंगे। इसके बाद आप अपनी आधार कार्ड में जो भी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे फिल करेंगे। इसके नीचे आपके जो भी ईमेल आईडी है आप अपनी ईमेल आईडी फिल करेंगे। यहाँ पे आपको अपनी जेंडर सिलेक्ट करनी है कि आप मेल हैं या फिर फीमेल हैं। यहाँ पे सिलेक्ट करके प्रोसीड वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो भाई, इस वाले पेज पे यहाँ पे आपको अपनी फादर की नेम, आपको अपनी मदर की नेम कंप्लीट फिल करनी है। गई आपकी पैन कार्ड के ऊपर जो भी आपकी फादर्स की नेम, आपकी मदर्स की नेम है, वही नेम यहाँ पे फिल करेंगे। और यहाँ पे एक चीज आप ध्यान रखेंगे कि आपकी फादर्स की नेम और आपकी मदर्स की नेम में यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक ना हो। इसके बाद यहाँ पे आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपसे आपकी मैरिटल स्टेटस पूछी जाती है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कंप्लीट सिलेक्ट करना कि आप सिंगल हैं या फिर मैरिड हैं, उसे कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पे नेक्स्ट पेज में आपसे जो है tell us about your work, यानी कि यहाँ पे आपको अपनी इंप्लॉयमेंट डिटेल फिल करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको बहुत सारी ऑप्शन मिलेगी, सैलरीड, सेल्फ एम्प्लॉयड, रिटायर्ड, यहाँ पे हाउस मेकर, स्टूडेंट, यानी कि आप स्टूडेंट भी हो तो आप इस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पे आपको अप्रूवल मिल जाएगा। तो फाइनली यहाँ पे आप अपने हिसाब से कंप्लीट आप अपनी इंप्लॉयमेंट सिलेक्ट करेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पे सैलरीड सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे कंफर्म वाले बटन के ऊपर कंप्लीट क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपसे वर्क डिटेल्स मांगी जा रही है, यानी कि यहाँ पे आप अपनी ऑफिस ईमेल आईडी फिल करेंगे। इसके नीचे आप जिस भी कंपनी में काम करते हैं, अगर आप सैलरीड सिलेक्ट किए होंगे तो आप जिस भी कंपनी में काम करते हैं उस कंपनी की नेम फिल करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड सिलेक्ट किए हैं यानी आप बिजनेस करते हैं तो यहाँ पे आप प्रोप्राइटरशिप यानी कि कौन सी बिजनेस है आपके उस बिजनेस की नेम कंप्लीट फिल करेंगे। अब देखो भाई, वर्क डिटेल्स के बाद यहाँ पे आपको अपनी मंथली इनकम फिल करनी है। यहाँ पे एक क्राइटेरिया है कि यहाँ पे अगर आप जो है पंद्रह हजार रुपया प्रत्येक मंथ में इनकम है आपकी, तो यहाँ पे आप लेस देन पंद्रह हजार रुपया वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपकी इनकम पंद्रह हजार से लेकर के पच्चीस हजार है तो यहाँ पे आप सेकंड वाले ऑप्शन को कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे। फाइनली यहाँ पे आप अपने हिसाब से कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे। लेकिन देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक चीज मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको credit card लेनी है तो आप अपनी मंथली इनकम यहाँ पे चालीस हज़ार से एबव सेलेक्ट करेंगे। अगर आपसे एनुअल इनकम पूछी जाती है तो यहाँ पे आप चार लाख से एबव सेलेक्ट करेंगे। जो चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ, ये चीज़ें आपको कोई नहीं बताएगा। तो फाइनली यहाँ पे मैं जैसे जैसे प्रोसेस आपको बता रहा हूँ सेम आपको वैसा ही सिलेक्ट करना है। तो फाइनली यहाँ पे आप अपनी मंथली इनकम कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे। एंड में यानी नीचे पूछा जा रहा है आपसे कि यहाँ पे आपके पास बैंक में कोई रिलेशन है तो यहाँ पे आप एस करेंगे। यानी कि आप जो है डायरेक्टर या फिर कोटक महिंद्रा बैंक की एक्यूटिव वगैरह हैं तो उसे कंप्लीट एस करेंगे। अगर नहीं है तो उस कंडीशन में यहाँ पे आप नो करेंगे। दोस्तों यहाँ पे मैं नो करता हूँ, इसके बाद यहाँ पे कंफर्म वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक करता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि provide your current residential address, यानी कि आपकी जो भी करंट रेसिडेंशियल एड्रेस है आप जहाँ पे भी रहते हैं वहाँ की complete address address line one two three में यहाँ पे कंप्लीट फिल करेंगे, लैंडमार्क फिल करेंगे, सिटी फिल करेंगे, पिन कोड फिल करेंगे, स्टेट फिल करेंगे। ये सारी चीजें फिल करके आप जैसे ही कंफर्म वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि provide your current office address, यानी कि यहाँ पे आप अपनी कंप्लीट ऑफिस की एड्रेस फिल करेंगे। अगर आप सैलरीड होंगे, किसी कंपनी में जॉब करते होंगे तो भाई मेरे उस कंडीशन में यहाँ पे आप अपनी कंपनी की कंप्लीट एड्रेस फिल करेंगे। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे वही एड्रेस लाइन वन टू थ्री में एड्रेस फिल करेंगे, लैंडमार्क, एरिया, सिटी, स्टेट, ये सारी चीजें फिल करके नेक्स्ट करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट पेज में आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपनी क्रेडिट कार्ड की स्टेटमेंट आप अपनी ईमेल पे लेना चाहते हैं, तो फाइनली आप फर्स्ट वाले ऑप्शन के ऊपर कंप्लीट टिक करेंगे। देखिए दोस्तों ये ऑप्शनल है, ये आपकी मर्जी के ऊपर है, अगर आपकी मन करे तो यहाँ पे टिक करेंगे, वरना गाइस आप इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। यहाँ पे दोनों नीचे वाली टर्म एंड कंडीशन की बॉक्स ये जो है कंप्लीटली है, तो आप इसके ऊपर कंप्लीट टिक करेंगे और यहाँ पे आप जो है I agree वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे आपके सामने कंप्लीट कोटक महिंद्रा बैंक यहाँ पे क्रेडिट कार्ड ऑफर कर दी है। यहाँ पे आप जो है कोटक महिंद्रा बैंक की लीग प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड को ले सकते हैं, जिसकी ज्वाइनिंग फी और एनुअल फी यहाँ पे बिल्कुल जीरो रुपये आपको बताया जा रहा है। ऊपर की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक एफडी की ऑप्शन मिलेगा और एक यहाँ पे रेगुलर कार्ड की ऑप्शन मिलेगा। तो देखो भाई अगर आपके सामने सिर्फ एफडी वाला ऑप्शन आता है तो यहाँ पे आप जो है कोटक महिंद्रा बैंक की ये एफडी वाला कार्ड नहीं लीजिएगा। आपको जो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आईडीएफसी की वाव क्रेडिट कार्ड की अप्लाई लिंक दे दूंगा, आप जो है उस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों दोनों की एफडी यहाँ पे सेम है, लेकिन इस क्रेडिट कार्ड से ज्यादा बेनिफिट आपको जो है आईडीएफसी की वाव क्रेडिट कार्ड के अंदर आपको देखने को मिल जाता है। तो फाइनली आप उस कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर यहाँ पे एफडी और यहाँ पे रेगुलर दोनों कार्ड की आपको ऑप्शन मिला है तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपको पैसे फंसाने की क्या जरूरत है, यहाँ पे आप जो है रेगुलर कार्ड वाले ऑप्शन को कंप्लीट सिलेक्ट करेंगे और नीचे यहाँ पे प्रोसीड वाले बटन पे कंप्लीट क्लिक कर देंगे। अब देखो भाई मैंने आपको बताया था कि अगर आपकी अकाउंट कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर होगी तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपको वीडियो केवाईसी करने की झंझट नहीं है, डायरेक्टली यहाँ पे आपको कार्ड प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अगर यहाँ पे कोटक महिंद्रा बैंक में आपकी अकाउंट नहीं है तो उस कंडीशन में यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है कि आप वीडियो केवाईसी करेंगे। वीडियो केवाईसी करने के लिए यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन रखा गया है, जिसे सबसे पहले आपसे बोला जा रहा है कि आपके पास आपकी ओरिजिनल वाली पैन कार्ड होनी चाहिए। अब देखो भाई यहाँ पे कोई फोटोकॉपी या फिर पेपर वाला पैन कार्ड यहाँ पे नहीं चलने वाला है, यहाँ पे ओरिजिनल पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए। इसके बाद गई यहाँ पे आप कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे।
आपके साथ एक कोटक महिंद्रा बैंक की एक्टिव कंप्लीट कनेक्ट होता है। उस समय आपसे आपकी बेसिक डिटेल्स पूछी जा सकती है, जैसे यहाँ पे आपकी एड्रेस, आपकी नेम, आपकी फादर्स नेम, आपकी मदर्स नेम, ये सारी चीजें पूछी जा सकती है। उसके बाद आपको जो है ओरिजिनल वाली पैन कार्ड को आपको अपनी कैमरे के माध्यम से कंप्लीट स्कैन करके उसे दिखाने होती है। साथ में गई आपको एक व्हाइट पेपर पे ब्लू पेन से लाइव सिग्नेचर करके उसे वेरीफाई करानी होती है। और गई इतनी सारी बेसिक स्टेप में यहाँ पे आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट सक्सेसफुल हो जाती है। तो यहाँ पे आपकी फिजिकल वेरिफिकेशन करने की कोई जरूरत नहीं है, आपकी इतना ही में आपकी क्रेडिट कार्ड कंप्लीट अप्रूव कर दिया जाता है। अब देखो भाई, जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे यहाँ पे आपको कंग्रेचुलेशन की मैसेज मिलेगा और यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि आपकी एप्लीकेशन अंडर प्रोसेस है। फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे हमें एक रेफरेंस नंबर भी मिल गया है, जिस रेफरेंस नंबर के माध्यम से आप अपनी कार्ड को कंप्लीट ट्रैक कर सकते हैं कि अभी आपकी कार्ड कहाँ तक पहुंची है या फिर कितने दिन के अंदर में आपकी कार्ड जो है आपकी एड्रेस पे कंप्लीट डिलीवर्ड होता है। अब देखो भाई, अगर आपकी वीडियो केवाईसी कंप्लीट सक्सेसफुल नहीं होता है तो उस कंडीशन में आपको अपनी फिजिकल वेरिफिकेशन कराना होता है। उससे क्या होता है कि बैंक की तरफ से कोई भी एक बंदा आपने जो भी एड्रेस फिल किया है उस एड्रेस पे आता है, आपकी फिजिकल केवाईसी वेरिफिकेशन करके चला जाता है। उसमें यहाँ पे आपकी आधार कार्ड या पैन कार्ड की फोटोकॉपी साथ में गई आपकी थंब को यहाँ पे कंप्लीट स्कैन करके वेरीफाई करता है और उसके बाद यहाँ पे आपकी फिजिकल केवाईसी कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद पांच से सात दिन के अंदर में आपके एड्रेस पे एक कार्ड जो है कंप्लीट डिलीवर्ड होता है। अब देखो भाई, मैंने आपको जो भी बताया है अपनी क्रेडिट कार्ड की एक्सपीरियंस की बेसिस पे बताया है। उम्मीद है कि आप मेरी बातों को कंप्लीट समझ गए होंगे। अब चलिए गई इस कार्ड को कंप्लीट हम अनपैकिंग करके दिखाते हैं कि इस कार्ड की मुझे लिमिट क्या मिला है, इस कार्ड की लुक क्या है, इस कार्ड की पिन को कैसे एक्टिवेट करेंगे। तो चलिए देखिए दोस्तों, कार्ड की फ्रंट लुक कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलती है। यहाँ पे फर्स्ट में ही आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी कंप्लीट एड्रेस आपको देखने को मिल जा रहा है। और यहाँ पे फ्रंट पेज पे ही आप देख सकते हैं आपको बताया जा रहा है कि आप एट एक्स रिवार्ड पॉइंट्स यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पे पीछे की तरफ आपको कुछ इस प्रकार से लुक देखने को मिलती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे कंप्लीट बताया गया है कि आप इस कार्ड से स्पेंड करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारी रिवार्ड पॉइंट्स मिलेंगी। जैसे कि यहाँ पे आपको बताया गया है कि प्रत्येक डेढ़ सौ रुपया स्पेंड करने पे आपको एट एक्स रिवार्ड पॉइंट्स की फैसिलिटी मिलती है, माइलस्टोन की फैसिलिटी मिलती है, यहाँ पे फ्यूल परचेज वेवर की फैसिलिटी मिलती है। अब देखिए दोस्तों, हम अपनी क्रेडिट कार्ड की लिमिट के बारे में बात करें तो यहाँ पे फाइनली आप देख सकते हैं मेरे क्रेडिट कार्ड की नंबर कंप्लीट आपको देखने को मिल जा रहा है और यहाँ पे क्रेडिट लिमिट पचास हजार रुपया दिखाया जा रहा है और यहाँ पे कैश लिमिट जो है दस हजार रुपया दिखाया जा रहा है। आप जो है इस क्यूआर कोड को स्कैन करके यहाँ पे आप अपनी क्रेडिट कार्ड की पिन को कंप्लीट एक्टिवेट कर सकते हैं, यानी सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे साफ शब्दों में बताया गया है कि आरबीआई की गाइडलाइंस है, अगर आप जो है तीस दिन के अंदर में इस कार्ड को एक्टिवेट नहीं करेंगे तो यहाँ पे इस कार्ड को कंप्लीटली क्लोज कर दिया जाएगा। तो फाइनली आप जो है तीस दिन के अंदर में इस कार्ड को कंप्लीट एक्टिवेट कर लें।